देखर 40,000 के बड़ेट के अंदर हमें जो भी लाप्टाप मिलते है ना वो जादा तर हमें थिनन लाइट सीरीज के प्रोफेशनल लाप्टाप मिलते हैं बट मैंने आपके लिए बहुत ही मुश्किल से ढूंद के गेमी लाप्टाप भी कवर किया है जो कि हमें अंदर 40,000 के बड़ेट के अंदर मिल जाएगा तो आज किस वीडियों के अंदर में आपको 5-6 लाप्टाप बताऊंगा जो कि 40,000 के बड़ेट के अंदर सबसे बड़िया लाप्टाप्स है और सभी लाप्टाप्स की RAM और स्टोरेज एक्सपेंडिबल है कम से कम चलाना ही होता है तो हम बड़िया कंपनी का लाप्टाप लेंगे जिसके अंदर आपको आफ्टर सेल सर्विस के अंदर भी कोई दिक्कत ना मिले सबसे पहरा लाप्टाप है HP का 15S लाप्टाप यह लाप्टाप इस परेट का वानों दी हाइस सेलिंग लाप्टाप है 37,000 रुपीज का करन प्राइस है और इसके अंदर में बिल्ट इन अलेक्सर की सपोर्ट मिल जाती है तो प्रेट विद दर वोइस कमांड बैकलेट कीबोर्ड दिया गया लाप्टाप में पॉली कार्बोनेट बाडी के साथ और इसके अंदर में i3 का 1215U प्रेसेसर दिया गया 6.8 थर्ड वाला बहुती बड़िया प्रेसेसर है लेटेस प्रेसेसर है इस टाइम के अकॉर्डिंग 8GB की रैमल जाती है चीज़ होगी चार से पांच खंटे तक का बैटरी बार का मल जाएगा 41 वाट रास की बैटर और 65 वाट का अड़ाप्टर दो यूएस्पी टाइप एक यूएस्पी टाइप सी HDMI और 3.5 mm जैक ये सारी हमें इसके इंदर पोर्ट्स मल जाती है अगर आपका वेट 37-38,000 रोपीज है ना बिल्कुल आँखे बंद करके आप इस लाप्टोप को बाय कर सकती हो दोनों का प्राइस भी बिल्कुल सहीं है और एक और चीज़ यहां पर मैं आपके लिए अड़ कर रहा हूँ डेल वास्तरो 3420, लिनोव ऐडियापड स्लिम 3 ये जो दोनों लाप्टोप है ना ये भी आपको मार्केट के अंदर मिल जाते हैं इनके अंदर आपको परफॉर्मेंस बिल्कुल से मिलने वाली है और सभी के बैस्पा लिंक साब के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अड़ कर दी हैं आगे बढ़ते हैं एसर के एस्पायर लाइट लाप्टोप को चेक करते हैं इसके अंदर में मेटल की बॉड़ी मिल जाती है देखो मेटल की बॉड़ी होने के कारण इसकी बिल्क क्यालिटी है वो बागी से भी लाप्टोप के कमपेरिजन में काफी बढ़िया हो जाती है अब देखो 40,000 अगर हम AMD राइजन की बात करने न तो बहुत से प्रिशेसर देखने को मिल जाते हैं 15.6 इंचिस की फूल इशी एंटिकलर डिस्प्लेइ, 258 की बैटनेस एंड 45% NTSC स्टेंडर डिस्प्लेइ जो की इस परेट के हर एक लाप्टोप के अंदर हमें मिल जाती है 36Wh की बैटरी के साथ ही 3-4 खंटे तक का बैटरी वेकप, 3 USB टाइप है, 1 USB-C, Gen 2, HDMI 3.5mm jack और साथ में Ethernet केबल ये सारी हमें इसके अंदर पोर्ट्स मल जाती है इसके अंदर हमें जो प्रिशेसर दिया गया वो 5500U का सक्सेसर प्रिशेसर है, 5625U इसकी जो परफॉर्मेंस है वो जादा बढ़िया मिल जाती है तो एक्चुली इस लाप्टोप को बाइकर तो हम क्या कर रहे है कि 2-3 नजार रुपे हम एक्स्राइड कर रहे है फ्री, 41Wh के बैटरे के साथ 4 खंटे तक का बैटरे वेकप, 2 USB Type-A, 1 USB Type-C, HDMI, 3.5mm jack बैकलेट कीबोर्ड नहीं मिलता, एक साल की ऑनसाइड वारेंटी दे रखी है, अच्छा लाप्टोप है, जरूर कंसेडर अगरो इसे आप अगला प्रोफेशनल लाप्टोप है, Acer का Aspire 3 लाप्टोप, 40-43,000 के बीच में इसका प्राइज वेरी करता है, बट इसकंदर में जो प्रिशेसर दिया गया ना वो दी बेस्ट है, i5-12 जनरेशन प्रिशेसर है, 1235U, सिंपल चीज है, सबसे पहले आप इसके स्कोर्स चे SSD, which is also expandable, 15.6 इसके डिस्प्ले, TN डिस्प्ले है, Full HD, 220 Nits की ब्राइटनेस, and 60 Hz का refresh rate है, Intel के RS ग्राफिक्स, MS Office, Lifetime, Validity के साथ में, 4-5 खंटे तर का बैटरी बैटरी अकप है, 3 USB 3.2 Gen 1 Type A, 1 Ethernet, HDMI 2.1, and 3.5 mm jack, यह सारी में इसके इंदर पोर्स मल जाती है, अच्छा है, आप इसके ओपर चाहे कोडिंग कर लो, occasional gaming करना चाहते हो, office के काम होगे, AutoCAD जैसे softage चलाने है, media consumption करनी है, you name it, हर एक चीज़ आप इसके ओपर कर सकते हो, इसका जो प्राइस जाना वो 39,000 से लेके 43,000 तक के बीच में रहता है, बट इसके अंदर हमें P-Series का प्रसेसर है, वो 1220P है, क्योंकि जो P-Series वाले प्रसेसर होते हैं, वो जादा तगड़े काम करने के लिए बने होते हैं, as compared to U-Series का प्रसेसर, और वहीं फिर इसका जो बैटरी बैकप है, वो थोड़ा सो compromise हो जाता है, U-Series का बैटरी बैकप जादा अच्छा होता है, comparison आपके सामने एंटी ग्लेर IPS लेवल डिस्पले, दोस्तो निट्स की ब्रैटना, 63 हर्ट्स का रिफ्रेश एट है, इंटल के उस्टी ग्राफिक्स, MS Office Lifetime Valority के साथ में 2021, चार से पांच खंडे तक का बैटरी वेकप, तीन USB टाइप, एक USB Type-C HDMI 3.5 mm जैक, बिल्ट इन एलेक्सर की आप इस ब्रैट का आप इसे जरूर जरूर कंसेडर करो, यहां पर प्रोफेशनल लाप्टोप होते हैं, खतम चेक करते हैं, गेमी लाप्टोप को, जो कि MSI का GF63 लाप्टोप है, 42,000 रुपीस लाप्टोप का एक्जैक्ली करन प्राइस है, इसके इंदर में पूरे दो सा आप इसले हैंडल कर लेगा, देखो वैसे तो आपको यह चीज़ करोगा कि अगर आप अपने बज़ट को पुश कर सकते हो, तो 67,000 का लाप्टोप आपके लिए बढ़िया रहेगा गेमी के लिए, अगर बज़ट टाइट है, अपने पास कोई आप्शन नहीं हैं दूसरी फिर यह लाप्टाप हम बाइक कर सकते हैं, 8GB की रैम एक्सपैंड़ेबल, 64GB तक 512GB के SSD विच इस अग्सपैंड़ेबल, मेरी मानों गेमी के लिए 16GB की रैम कम से कम होनी चाहिए, जैसी आपने लाप्टाप ओर करना है, साथ में इसकी रैम भी ओर देना, तुरंत यह आप देखो सभी लाप्टाप के जो बेस्पा लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप इन में से किसी भी लाप्टाप को बाइगर लो, अगर तो आपने थोड़े बहुत हैवी काम करने है, प्रफेशन लाप्टाप बाइगरने है, विवोग 15 और बजट के इंदर लाप्टाप बाइगरने, उन सब भी बजट की वीडियो आपको चैनल के ओपर मिल जाएगी, that's all for this video guys, thank you for watching the video, peace out.